प्रियांका नोलिज बैंक में आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे बच्चों मेरे भाई मेनों आप सबको धेर सारा प्यार और मेरा प्यार बना नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों मेरे भाई मेनों कैसे हो आप आसा करती हूँ आप सब ठीक होंगे आनांद मैं होंगे कुसल से होंगे तो आज हम आप सब के लिए बना रहे हैं मसाला अर्वी क्या बना रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों मेरे भाई मेनों मसाला अर्वी मसाला अर्भी खाने में बहुत ही तैस्टी और लाजवाब लगती हैं बहने मेरी अपने बच्चों को स्कूल में और अपने हजवेंट को दफ्तर में और खुद भी सर्विस करती हो तो अपने भी टिपिन में ले जा सकती हैं आपके साथ के भी मांग मांग के खाएंगे यह बहुत ही अच्छी लगती हैं बहुत ही तैस्टी लगती हैं तो चलिए बनाते हैं हम यह एक किलो अर्भी हैं इन्हें हमने अच्छी तरह से दुलकर साप कर लिया है अर्वियों को जब भी आप बजार से लाएं मार्केट से या आपके पड़ोस में गली में बिखने आएं तो अच्छी सी छांट छांट के इस तरह की अर्वी लें ये गल्ले में बहुत आसान रहती है अच्छी सी महंगी तो मिलेंगी लेकिन अच्छे से छांट के लें चाकू की मदद से हम अर्वियों का छिलका छील लेते हैं इस तरह से अर्वियों को हमेशा दूलकर ही छीलना चाहिए हाथ में कहचे नहीं लगते हाथ में जलन हो जाती है ना अर्वियों को छीलके अब एक बाराग जोगो और अच्छी तरह से दो लेते हैं अब इन्हें हम गोल गोल तेज चाकू से काट लेते हैं आप चाहे तो इन्हें लंबा भी कार सकते हैं किसी भी सेप में कार सकते हैं अपनी इच्छा के अनुसाथ बारीक बारीक काटने से ये गल जलती जाती हैं सभी अर्वियों को हमने बारीक गोल सेप में काट लिया है अगेटी जलाकर कणाई रख रहे हैं और हम तेल डाल रहे हैं एक छोटी चमत जीरा एक चमत छोटी अजवाएं थोड़े ज़न जाद और डालें थोड़े एक छोटी चमत लाई परिपस्ता जलती है बत्तै हूँ एक वी आया है छोटी कुझ में थे सब क्रोटी कुझ महड़िट हैं छोटी चलेगे रहते हैं उबाशी आकर के में corrosion पर लिएशगश'tar भ्र्वता. कर दो कर दो कर दो कि में अथी तरह से भून लेना है लोहे की कराई की अर्वियों का चैस्ट अलगी रहेगा स्वाद अन्दु साथ सेंबा नमग एक छोटी कमत लाल में चैस्ट एक कमत अलबी कर दो एक कमता है लोगने हैं कर देनी है कि दब देते हैं और धीमी आज पेर धीरे धीरे बनने देंगे हरी हमारी गल्चुकी है सूखी सब्जी है न तो चत्पता बनाने के लिए हरी मिल्चोर दाल रहे हैं पता हुआ अध्रक छोटी चमाच गरम मसाला एक छोटी चमाच चम्चूर पाउडर एक चमाच घुना बेशन डालने से अर्वियों का स्वाद चार गुना बढ़ जाएगा अर्भी बन चुकी है मसाले वाली अर्भी बनकर तैयार है आप सब भी इसी तरह अध्या से बनाना और खाना और खिलाना और अपना अनुभाव प्रियंग का नोलिज व्यंक पर सेयर करना मेरे प्यारे बच्चों मेरे बह बैनों हमारे चैनल के सदस्ये जरूर बना हमारे वीडियो को लाइक करना कमंड करना सेयर करना हमारा होशला इसी तरह से बढ़ाते रहना अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ खुश रहो आनन दित रहो बाइ बाइ